हेलो फ्रेंड्स मैं हूं ममता और आज मैं आपको बताऊंगे कि घर पे हांडी पनीर हम कैसे बनाए होटल और रेस्टोरेंट से भी बढ़े हाज हम पनीर अपना घर पे बनाके तयार करें बिल्कुल इजी तरीका मैं आज आपको बताया है तो वीडियो को आप लाश्ट तक जरूर देखें और जैसे मैं बनारी मिल्कुल आप इस तरह से बनाई तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले यहां पर मैंने एक पैन ले लिया है उसमें मैंने डाल दया दो चम्मत तेल जैसी गरम होगा हमारा उसको हम चारो तरह पैन में फला लेंगे और ज जिलो गैस पर हम इसे सीख ना है अगर हम तेज आज पर इसको सेखेंगे तो यह जल जाएगा मिल्कुल एकदम मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से पनीर को सेख लेंगे और यह देखे हमारा पनीर बढ़िया से दोनों तरप से बढ़िया से सीख चुका है जब हमारा पनीर अच्छे से सीख जाएगा तो हमें से निकाल लेंगे प्लेट में इतना बढ़िया पनीर यह बनके तयार होगा आज हंडी पनीर जब आप किसी को भी खिलाएंगे या खुद भी खाएंगे तो बस खुद की तारीब करते नहीं थकेंगे इतना बढ़िया आज हमारा पनीर बनेगा तो जैसे हमारा पनीर वो सीख जाएगा तो उसी पैनल में थोड़ा सा तेल और डाल दूगी और यहां पर मैंने लिया है दो प्याज प्याज को बारी कट लिया है अच्छे से हम इसको भून लेंगे बिल्कुल एकदम जैसे सुनहैरी और कुरकुरी होने तक हम प्याज भूवनदा है क्योंकि इसके बाद में हमें इसको पीसेंगे गए और यह देखे हमारी प्याज अच्छे से भून चू कि अत् annex को निका लेंगे एक प्लेट में धिएल होनी क् деле रख देंगे जितनी देर में हमारी प्याज ठंडी होती है इतनी देर में हाउना ते होगी इसको भी हमें मिक्सिजार में डाल देंगे और इसको oportunidadOn यसमें डाल दी और यहां पर मैंने लिया है 10 से बारे ऑकाजू इसमें डाल देंगे और पानी हम इसमों नहीं डालेंके पानी की जगे पर जालेंगे हम इसमें दही ृowing दही डालके इसे बलकुल बढ़िया से हम अच्छे से पीस लेंगे और एकदम बारिक सा इसका हमें पेश्ट बनाना और हमारा पेश्ट भी तयार हो चुका है यहां पर मैंने रख दिया अपनी हांडी गैस को बलकुल एकदम मीडियम रखा है हांडी में मैंने डाल दिया हम भूल लेंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़ है से हमारे मसाले भून चुके हैं जैसे हमारे खड़े मसाले भूनेंगे अच्छी सी खुश भूआएगी हम इसमें डाल देंगे अधर का पेश्ट इसको भी एक-दो मिनट अच्छे से पहले हम भूल लेंगे अगर आ हमारे ठेमाटर का कच्छा पन आ जाए और यहां ए थोड़ा सा टाला इसमें सबजी मसाला और टेष्ट के हम ढाल देंगे इसमें पहलेए और नमक डालते ही तो इसको भड़ियास से चलायंगें मसाला हमारा भुंगной जाएंगा वाफ कुस्छ हम फंखे माण पैस्ट बना के रखा था दैए में अधेक काजु का बहुते हिसनों भी अच्छे से भूल लेगी इसको डालते ही जो हमारे मसाले में एकदम थिकनस एकदम गेवी एकदम बढ़िया से हमारे तियार होगी तो मैघ इसके आप काजू इसका डाले काजू ने लगी है कि और यह एकदम बढ़िया से हमारा मसाला भंद चुका आप यहां इसमें मैं डाल दूँक कशूरी मेति को हलका सा पहले भून लिया ता बिल्कुल बुलका सा भूना है और उसको हाथ से अच्छे से रोष्ट किया उसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा डाल दिया मैंने इसमें गरम मसाला और यहां पर मैंने डाल दिया मलाई यहां पर मैंने बिल्कुल घर की मलाई डाली आपके पास अगर यह नहीं है तो आप इसमें फ्रेस थोड़ा सा सेक लिया था पनीर आप चाहे तो इसको कच्छा भी पनीर डाल सकते हैं और यहाँ पर मैंने डाल दे इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और यह देखें मैंने तीन मिर्च ली थी जिसमें हलका सा मैंने चीरा लगा दिया वो भी समय डाल दिया और जैसी हम इसमें इस सब चीज़े डालेंगे और इसको अच्छे से कर लेंगे एकदम बढ़िया से मिला लेंगे और उसके बाद में दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे और ये देखिए हमारा एकदम हांडी पनीर बनके एकदम तयार है इतना लाजवाब इसका टेस्ट होता है कि जब आप बनाएंगे तब आपको पता चलेगा तो एक बार तो आप जरूर ट्राइ करें अगर आपको मेरी बनी ही वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा अच्छी लगती है तो लाइक करना ना भूले और कमेंट आप जरूर करें क्योंकि आपके कमेंट हमारे लिए बहुत जरूरी होते हैं और यह देखे हमारा एकदम हांटी पनीर बनके तयार है कितना बढ़े आ इसका कितना बढ़े देखने में लग रहा तो आप सोचिए जब आप बनाएगे तो आप एक बार जरूर ट्राइ करें और वीडियो अच्छी लगी तो जरूर लाइक करें और आप इंजॉय करें ये पनीरा मिलते हैं नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू सो मज